नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। मैं हूं श्रवण कुमार सागर। इस वीडियो में हम बात करेंगे nai shiksha niti 2022 के बारे में, जो अभी ट्रेंडिंग में है। बहुत सारे लोग इस पे वीडियो बना रहे हैं। हमने भी एक इस पर एक वीडियो बनाया था जिस पे भर भर कर कमेंट आ रहा है। अभी तक में एक सौ उनचास कमेंट आ चुके हैं। बहुत सारे लोगों के मन में बहुत सारे सवाल हैं, तो चलिए उन सवालों का आपको हम देते हैं जवाब। तो सबसे ज़्यादा जो सवाल आया है कि ये naya shiksha niti kab se lagu hoga, तो देखिए इस सवाल का जवाब ये है कि naya shiksha niti 2022 को केंद्र सरकार ने लागू कर दिया है, लेकिन शिक्षा जो है, शिक्षा का क्षेत्र वह राज्य सरकार के अधीन है, इसलिए अभी तक किसी भी राज्य में naya shiksha niti को लागू नहीं किया गया है और naya shiksha niti लागू करने में समय लगता है। तो केंद्र सरकार ने तो आदेश दे दिया है सभी राज्यों को कि इसको जल्द से जल्द लागू किया जाए, लेकिन राज्य सरकार की भी अपनी कुछ कमी है जिसके चलते वो अभी लागू नहीं कर सकता। जैसे कि अगर naya shiksha niti लागू होता है तो सारे बुक्स बदल जाएंगे, और सारे बुक्स जब बदल जाएंगे तो फिर बुक्स को छपने में समय लगता है, उसका डिजाइन करने में उसको सारा कुछ उसका प्रोसेस होता है जिसमें कि समय लगता है, बहुत सारा चीज़ चेंज होने वाला है। तो इसके बारे में पहले ही वीडियो बना दिए हैं कि क्या-क्या चेंज होगा, तो आप उस वीडियो को नहीं देखें तो उसको देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो आगे अगर आपने देख लिया उस वीडियो को तो आगे समझिए क्या होने वाला है, कब होने वाला है। तो naya shiksha niti को केंद्र सरकार ने तो लागू कर दिया है, लेकिन राज्य सरकार ने कोई भी राज्य में, बहुत सारे छात्र पूछ रहे हैं सर ये बिहार में लागू होगा कि नहीं, झारखंड में होगा कि नहीं, या उत्तर प्रदेश में होगा कि नहीं। तो देखिए अभी किसी भी राज्य में लागू नहीं हुआ है और इसको लागू करने में दो साल का कम से कम समय लगेगा। यानी कि जो आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन होता है कि यह कब से लागू होगा, तो केंद्र सरकार के अनुसार एक अप्रैल से लागू हो गया, मतलब केंद्र सरकार ने कह दिया है इसको लागू करने के लिए, लेकिन राज्य सरकार के अधीन है शिक्षा व्यवस्था, इसीलिए किसी भी राज्य ने अभी तक लागू नहीं किया है और एक अप्रैल से किसी भी राज्य में लागू होने वाला नहीं है। यह लागू होने में 2023 में जाके लागू हो सकता है, या 24 में हो सकता है, या 25 में भी हो सकता है। यह राज्य सरकार पे डिपेंड करता है कि कौन सा राज्य इसको कितना जल्दी लागू कर दे। तो इसमें समय लगेगा, कम से कम एक दो साल का समय लग ही जाएगा। तो इसलिए समझ लिए कि अभी लागू नहीं हुआ है। दूसरा, क्या इस तरह से बदलाव होगा? हाँ, बदलाव होगा, ये सच है। केंद्र सरकार ने ये नीति बनाया तो बदलाव तो होगा, लेकिन तुरंत नहीं होने वाला है, इसमें समय लगने वाला। तो पहला क्वेश्चन यही था कि कब से लागू होगा, तो ये समझ में आ गया। और दूसरा क्वेश्चन जो पूछा जाता है 2023 में टेंथ का एग्जाम होगा या नहीं, तो देखिए निश्चित रूप से 2023 में टेंथ का एग्जाम होगा, 24 में भी होगा, क्योंकि जब तक लागू नहीं हो जाता है एग्जाम तब नहीं होगा टेंथ में इस बदलाव के अनुसार, जब किताब आपका चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये naya shiksha niti लागू होगा तो बुक्स चेंज हो जाएगा, चेंज होगा तब जाकर के naya shiksha niti के अनुसार आपका एग्ज़ाम जैसे भी उसमें बताया गया उस तरह से होगा। अभी फ़िलहाल कोई बुक्स चेंज नहीं हो रहा है, किसी भी राज्य में नहीं हो रहा है, तो इसीलिए टेंथ का एग्ज़ाम तेईस में भी होगा और चौबीस में भी संभावना है कि एग्ज़ाम होगा। इसीलिए आप लोग तैयारी करते रहें। ये जो है, चलिए अगला क्वेश्चन, ये बिहार में कब लागू होगा? तो ये तो बता दी कि राज्य सरकार पे डिपेंड करता है कि उसको लागू करेंगे कि नहीं करेंगे। तो एक क्वेश्चन और भी है, कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ले लेते हैं। तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन है, सर तो इस साल का बोर्ड का कोई वैल्यू नहीं है। देखिए वैल्यू बिल्कुल है, इस साल के बोर्ड का भी वैल्यू है, क्योंकि अभी तक ये लागू नहीं हुआ है। लागू हो भी जाएगा तो सेमेस्टर वाइज तो एग्ज़ाम होते रहेगा, सिर्फ board exam नहीं होगा। तो इसमें सर जो बच्चा इस साल टेंथ में गया उसका बोर्ड होगा, निश्चित रूप से होगा। तो ये मुख्य क्वेश्चन यही है कि कब से लागू होगा, तो ये राज्य सरकार पे डिपेंड करता है कि कब से लागू होगा। और दूसरा चीज़ ये है कि जो दो हज़ार तेईस में बोर्ड होगा ही नहीं होगा कि नहीं, इस पे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं। तो निश्चित रूप से 2023 में बोर्ड होगा, 24 में भी हो सकता है, क्योंकि जब तक चलिए इस टाइप का क्वेश्चन सीबीएसई बोर्ड में लागू होगा नहीं, अभी तो लागू नहीं हुआ है, और सीबीएसई बोर्ड में भी लागू होगा जब ये पूर्ण रूप से लागू हो जाएगा सभी राज्य में। तो is this real news? हाँ रियल न्यूज़ तो है, ये सही न्यूज़ तो है, लेकिन अभी राज्य सरकार ने लागू नहीं किया है। इस तरह का बदलाव आया तो हमने इस पे वीडियो बना दिया था और बहुत सारे लोग इस पे वीडियो बना रहे हैं। चलिए इस तरह का बुक चेंज होगा, अभी इस पे बता दिए हैं। क्या मेरा बोर्ड होगा? बिल्कुल बोर्ड होगा। जो भी 2023 में बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं वो बिल्कुल तैयारी करें। जो नाइन्थ में है तो उसका बोर्ड होगा कि नहीं? बिल्कुल होगा, अभी क्योंकि लागू नहीं हुआ है। तो ठीक है, इस तरह का बहुत सारे क्वेश्चन आ रहा था, होनी चाहिए बोर्ड, ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन है। और देख लेते हैं क्या क्या नेक्स्ट। चलिए इस तरह से, ठीक है, इस तरह का क्वेश्चन बहुत सारा आया था। हाँ तो मेन क्वेश्चन यही दोनों था कि कब से लागू होगा, क्या क्या बदलेगा। तो अभी कुछ भी नहीं बदला, जब तक राज्य सरकार इसको नहीं मंजूरी दे देता है, लागू नहीं करता, तो कुछ भी नहीं बदलने वाला। तो आप लोग जो है भ्रम में न रहें, तैयारी करते रहें। यह एक जानकारी थी जिसको मैंने भी दिया और बहुत सारे लोग भी बता रहे हैं। तो जो इस तरह से बदलाव होने वाला है तो बदलाव के लिए आप तैयार रहें, लेकिन अभी फ़िलहाल कुछ नहीं बदलने वाला। तो इसलिए जो है आप अपना जो पढ़ाई कर रहे हैं वो पढ़ाई करते रहें। तो इस तरह से और भी कोई डाउट रह गया हो तो आप क्वेश्चन कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा।